उत्तर प्रदेश के जिला श्रावस्ती के जिला उपाध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी के जिला उपाध्यक्ष महेश मिश्रा ने अपने जन्म दिवस पर गौशाला रानी चीर चिरैया में पहुंचकर गायों को पौष्टिक कपिला पशु आहार खिलाया था तथा वहां के देख रेख कर वहां के कई असुविधाओं के बारे में जानकारी भी दी थी। उन्होंने ये भी अवगत कराया था कि हम इसकी जल्द ही निस्तारण करेंगे तथा बिजली विभाग हो या किसी भी प्रकार की परेशानी हो या पानी की समस्याओं को लेकर उन्होंने अधिकारियों से बात भी करने के आश्वासन दिया था। लेकिन वहीं पर आज गौशाला में अव्यवस्था होने के कारण गौ की हो रही है मौत। विकासखंड जमुनहा के अंतर्गत ग्राम पंचायत रानी सीर चिरैया में स्थापित गौशाला में चारा खिलाने वाले शंभूनाथ ने बताया कि गौशाला में दो महीने के अंदर चार गायों की मौत हो गई, जबकि गौशाला में लाइट नहीं है, मोटर भी नहीं है, पानी पीने की असुविधा है तथा गौ को चारा खिलाने वाले शंभूनाथ ने बताया कि पानी की असुविधा है और सभी गायों को मैं नल से पानी भरकर बाल्टी से पिलाता हूं, इसलिए लाइट व मोटर पानी की व्यवस्था तत्काल प्रभाव से कराई जाए, अन्यथा इसी प्रकार अव्यवस्था होने के कारण दो महीने से चार गायों की मौत हो चुकी है, जिसकी सूचना इस संबंध में खंड विकास अधिकारी को दी गई। खंड विकास अधिकारी जमुनहा डॉक्टर जितेंद्र नाथ दुबे मौके पर पहुंचकर निरीक्षण किया तथा उन्होंने तत्काल प्रभाव से गौशाला के ग्राम विकास अधिकारी संदीप कुमार नायक से कहा कि गौशाला में व्यवस्था नहीं है, तत्काल प्रभाव से व्यवस्था कराई जाए और जो चारा खिलाने वाला है वो लापरवाही कर रहा है, उसे हटाकर दूसरे व्यक्ति को चारा गायों को खिलाने के लिए रखा जाए। आखिर इस मामले को समझ में नहीं आ रहा है कि एक जो भारत के राष्ट्रीय पशु के रूप में जो गाय मानी जाती है उसके साथ इतना लापरवाही अधिकारी और कर्मचारी कर रहे हैं, तो आखिर एक आम जनता के साथ क्या होगा जब गायों को इस प्रकार से भूखा मारा जाएगा तो पता नहीं क्या श्राप लगने वाला है इन लोगों के ऊपर।
क्या नाम है तुम्हारा?
हमारा नाम सर शंभूनाथ है।
शंभूनाथ। कितने दिन से काम करते हो गौशाला में?
हम सर दो महीने से काम करते हैं।
दो महीने से आप काम कर रहे हैं।
Yes sir.
Shambhunath जी बताइए, जब से आप काम करने लगे तब से कितनी गायें मेरी गौशाला की?
इसमें साहब चार गाय मरी है, वो भी जो पहले से बैठानी थी, कोई पानी नहीं खा रही थी, उनको हमने चराया खिलाया और चराने खिलाने के बावजूद चर खा करके वो जब से नहीं उठ पाई मर गई सर।
हाँ। मर गई।
हाँ सर।
तो आपने वीडियो को इसकी सूचना दी किसी अधिकारी को?
अब वीडियो सर हमने प्रधान को बताया ग्राम के कि प्रधान जी ऐसा हो रहा है, गैया देख लीजिए, तो बोले कि चलाओ खिलाओ इनको, मर जाएगी कोई बात नहीं है, मगर खिलाते रहो इनको, इनको खिलाते पिलाते रहो, उनकी सेवा करते रहो, और जो नहीं नहीं इनको खिलाते पिलाते रहो, जो अगर वैसे पेट भरा रहेगा और खा पी करके मरेंगी तो कोई दिक्कत नहीं है, भूखी नहीं मरनी चाहिए।
हम्म हम्म कोई बात नहीं, चाहे सब मर जाए। प्रधान ने कहा कि मर जाए तो कोई बात नहीं। हम्म हम्म ये गाय जो कितने दिन पहले मरी है जो हम मट्टी दिए हैं आपने?
ये सर ये सर आज कम से कम चार पाँच दिन हो गया।
चार पाँच दिन हो गए।
ये सर
गाय को कितने नीचे पाटा, इसमें नमक उमक नहीं डाला, ऊपर पड़ी हुई है गैया के जो है सब कीड़ा पड़ गए हैं।
इसमें कमर के, हाँ हम सर प्रधान को बताया था, प्रधान के घर से फावड़ा आया था, उसको खुदवा करके दफन किया था, कमर कमर इतना इतना कच्चा है सर।
हाँ हम्म तो तो ऊपर दिखाई दे रहा है सारा चीज।
हाँ सर। वो सर वो लाश फूल गई है ना, तो लाश फूल गई है, हमने कुत्तों लोगों ने खोल दिया है, उसको भी पार देते हैं सर थोड़ी देर में।
हम्म ठीक।
फखरपुर की आवाज़ चैनल को और पाए हर शहर की खबर सबसे पहले अपने मोबाइल पर।